राम मंदिर का संकल्प 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे, Hapur के चंद्रपाल से जानिए इस दिन की पूरी कहानी। तीर्थनगरी अयोध्या की ये तारीख तो सभी को याद होगी, जब 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे का 11 बजे के समय हजारों की संख्या में भीड़ एक दूसरे को पीछे धकेलकर हर कोई ढांचे तक पहुंचने को आतुर था। वहीं लाउड स्पीकरों से बार-बार शांति व संयम बनाए रखने के निर्देश दिए जा रहे थे। अयोध्या नगरी में कारसेवक लगातार इन निर्देशों को अनसुना कर आगे बढ़ रहे थे। उन्हें सिर्फ याद था तो ये सिर्फ सरयू में खड़े होकर ली गई सौगंध और प्रभु श्री राम की सेवा में समर्पण होना है। जोश के साथ सिर्फ जयश्रीराम के नारे से गूंज रही थी अयोध्या नगरी। इन्हीं कारसेवकों में शामिल हुए थे Hapur जनपद के गांव भदस्याना के छह फीट के नौजवान 30 वर्षीय उस समय चंद्रपाल आर्य, जो अपने साथियों की मदद से बैरिकेडिंग को कूदकर आगे बढ़े और पांच मिनट में वे ढांचे की दूसरी गुंबद पर चढ़ गए। बिना रुके बिना पानी पिए दोपहर तक ढांचे पर हथौड़ा चलाते रहे। उसके बाद नींव की खुदाई करने वाले कारसेवकों के साथ जुट गए। अयोध्या में नवनिर्मित श्री राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा का समय जैसे तैसे पास आ रहा है, जैसे जैसे पास आ रहा है वैसी उनकी स्मृतियां ताज़ा होने लगी हैं। सबसे ज़्यादा स्मृति जुड़ी हुई है ढांचे को गिराए जाने की। चंद्रपाल पहली कार सेवा में भी पहुंचे थे अयोध्या। उनके अनुभवों की टीस ने ही उन्नीस सौ बानवे की दूसरी कार सेवा में जाने की इच्छा को और प्रबल किया था। गांव के लोग बताते हैं कि उन्नीस सौ बानवे में भदस्याना और बहादुरगढ़ से 22 युवाओं का दल अयोध्या जाने को तैयार हुआ। उस समय घर परिवार के साथ ही ग्रामीणों में भी भारी उत्साह रहा था। लोगों ने खुशियों के साथ उनको ढोल नगाड़े के साथ पूरे गांव की परिक्रमा कराकर ढांचा गिराने का दायित्व सौंपा था। वहीं गांव की महिलाओं ने आरती करके तिलक लगाकर संकल्प सिद्धि और सुरक्षा की कामना की थी। उसके बाद ये दल 4 दिसंबर को अयोध्या पहुंच गया। 6 दिसंबर को ढांचा गिराने के दौरान भारी भीड़ व धक्का मुक्की के चलते उनके दल के सदस्य बिछड़ गए। चंद्रपाल बताते हैं कि हमारे साथ के तीन युवक बैरिकेडिंग तक पहुंच गए। हम भी बैरिकेडिंग कूद कर गुंबद पर चढ़ गए। करीब तीन घंटे तक अपने साथियों व अन्य कार सेवकों के साथ में दो नंबर की गुंबद पर हथौड़ा चलाए, लेकिन कामयाबी नहीं मिली। गुंबद नहीं टूट रही थी। बकौल चंद्रपाल गुंबद की नींव खोदने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। खुदाई को कुछ हाथ में नहीं था तो हाथों से ही मिट्टी को बाहर फेंक रहे थे। पूस की ठंड में हाथों में से मिट्टी हटाते हुए हाथ सुन्न पड़ गए, पर रामधुन में इसकी किसे सुध थी। ढांचा गिरा दिए जाने के बाद कार सेवकों में गजब का उत्साह था। अब राम मंदिर बनने और तंबू से रामलला के बाहर आने का सपना साकार होता दिखने लगा था। तब इस दल के पांच युवाओं ने अयोध्या में सौगंध ली थी। उन्होंने राम मंदिर का निर्माण देखने को अपने जीवन की अंतिम इच्छा के रूप में लिया था।